तो फ्रेंड, एयरलाइन में वैकेंसी निकला है। अगर आप एयरपोर्ट पे जॉब करना चाहते हो, अदानी का जो कॉन्ट्रैक्ट चल रहा है वहाँ पे, तो और यहाँ पे कंपनी रोल पे भी वैकेंसी है और कॉन्ट्रैक्ट बेस पे भी वैकेंसी है। कंपनी रोल पे आपको मतलब कि इंटरव्यू देने के आपका एक ज्वाइनिंग प्रोसेस होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद आपका जॉब ज्वाइन होगा और कॉन्ट्रैक्ट बेस पे आपका डायरेक्ट ज्वाइनिंग होने वाला है। तो हम दोनों की बात करने वाले हैं। केबिन क्रू में भी वैकेंसी है, एयरलाइन की अलग इंडिगो में भी, भी वैकेंसी है, लेकिन उसके लिए आपको कैसे एलिजिबिलिटी कार्य एरिया गया है। उसके बाद यहाँ पे आठ पास, दस पास, बारह पास वाले सभी लोग इस जॉब के लिए आवेदन कर सकते हैं। बने रहिए इस वीडियो में मेरे साथ, मैं आपके साथ पूरी डिटेल्स में एक्सप्लेन करूंगा कि अगर आपको एयरपोर्ट में जॉब चाहिए तो आपको किस तरीके से आवेदन करना है। तो हम हमारी वेबसाइट I T I job बेटा के चले जाते हैं। यहाँ पे मैं फुल स्क्रीन कर दूंगा जिससे आपको अच्छे से समझ आएगा। यहाँ पे मैं एक थोड़ा सा जूम आउट कर देता हूँ, जूम इन कर देता हूँ। ओके ओके, थोड़ा जूम आउट। तो फ्रेंड, यहाँ पे डिटेल्स में लिखा गया है हम एयरपोर्ट में जो जॉब एयरलाइन में आपको जॉब करना है उसके लिए यहाँ पे फ़्लाइट के नाम दिए गए हैं कि कौन कौन सी फ़्लाइट पे वैकेंसी निकाला गया है, क्योंकि अलग अलग कंपनी है, एयरलाइन है हो गया है, इंडिगो हो गया, बहुत सारी मतलब कि उनकी जो चलती है, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे मेंशन की गई है अलग अलग। यहाँ पे केबिन क्रू बस ग्राउंड स्टाफ के लिए वैकेंसी निकाला गया है, जिसमें क्वालिफिकेशन दस पास, बारह पास, ग्रेजुएशन और अदर आईटीआई डिप्लोमा वाले सभी लोग अप्लाई कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। उसके बाद यहाँ पे मिनिमम आपकी सोलह घंट मतलब कि एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पे अठारह से प्लस ही लिया जाता है, लेकिन यहाँ पे मुझे मेल में सोलह लिखा गया था तो मैंने यहाँ पे सीधा सोलह लिख दिया है। बट आपकी अठारह से प्लस एज होनी चाहिए, क्योंकि आपको पान कार्ड अब भी अपलोड करना रहता है, तो पान कार्ड के लिए आपको अठारह साल की एज होगी तब भी आपका पान कार्ड आपके पास होगा फ़ोटो के साथ। तो फ्रेंड, यहाँ पे सैलरी की बात करें तो वो आपको मतलब कि अलग अलग यहाँ पे वैकेंसी है, अलग अलग सैलरी दी गई दी गई है, तो वो सैलरी पे हम बाद में बात करते हैं। उसके बाद यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मतलब कि क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है उसके बारे में यहाँ पे मेंशन किया गया है। इसमें ओवरऑल मतलब कि जो नॉर्मल क्वालिफिकेशन जो दस पास से लेकर ग्रेजुएशन तक का सारी क्वालिफिकेशन यहाँ पे है। आपके मिनिमम यहाँ पे देख लीजिए, आपकी एज आपकी अठारह से फिफ्टी फाइव के बीच में है तो आप अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे S T S T O B C सारे मतलब ये एस सी, एस टी और O B C candidate apply कर सकते हैं, लेकिन उसके अपने गवर्नमेंट कॉलेज से ही आप पास आउट होने चाहिए, उसका एक क्राइटेरिया है। यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस आपका कैसे होने वाला है तो आपका स्किल, उसके बाद पर्सनल इंटरव्यू और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने वाला है। उसके बाद आप सैलरी की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो आपकी जो मिनिमम सैलरी रहने वाली है टू पॉइंट वन लाख से लेके वन फोर लाख तक की आपकी मतलब कि सैलरी रहने वाली है। Who can apply, apply करने के लिए आपको किस तरीके से अप्लाई करना है उसके बारे में यहाँ पे लिखा गया है, तो मैं थोड़ा सा एक बार आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। यहाँ पे आपको ऑनलाइन वेबसाइट पे जाके फॉर्म को फिलअप करना रहेगा। उसके बाद विद इन दो से तीन दिन में आपको एक इंटरव्यू का मेल आ जाएगा। उसके बाद आपका इंटरव्यू देना का रहने वाला है। यहाँ पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन का आपको पढ़ना है। उसके बाद वो यहाँ पे लिखा गया है कि आपको एप्लीकेशन भी डाउनलोड करना है, जो कि अब आपको वेबसाइट पे एप्लीकेशन भी मिल जाएगा, वहाँ से आपको डाउनलोड करना है। उसके बाद आपका इंटरव्यू के और एग्ज़ाम के बारे में आपको मेल पे ही बता जाएगा, लोकेशन भी आपको वहाँ से ही पता चल जाएगा। ये जॉब बिल्कुल फ्री है, आपको किसी भी प्रकार का चार्ज नहीं देना है। उसके बाद यहाँ पे बहुत सारी मतलब कि सिक्योरिटी गार्ड से लेके सारी केबिन क्रू हो गया, ग्राउंड स्टाफ हो गया, यहाँ पे सारी चीज़ वो लिखी गई है। मैं एक फॉर्म को फिलअप करके आपको दिखाता हूँ कि मेरे को सूरत में फीमेल के लिए वैकेंसी चाहिए, तो यहाँ पे मैं ओपन करूँगा तो यहाँ पे सारी डिटेल्स मेरे को मिल जाएगी। यहाँ से मेरे को एक ये फॉर्म को फिलअप करना है और यहाँ पे मेरे को सबमिट बटन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे वैक्सीन डोज के मतलब कि आपको जो कोड रहता है ना, वो नंबर यहाँ पे डालना रहेगा। यहाँ पे आप पढ़ेंगे नहीं समझ आता है तो आप यहाँ से ट्रांसलेट कर सकते हो। और एक इम्पोर्टेंट चीज़ है कि यहाँ पे ये जो आपको रेड डॉट दिख रहा है, ये रेड डॉट आपको दिख रहा है ना यहाँ पे, जो इस इंस्ट्रक्शन को आपको ज़रूर फिलअप करना है। इस इंस्ट्रक्शन को आप मिस करेंगे तो आपको मेल नहीं आएगा। बाद में आप बोलेंगे कि सर आपने बत-, बताया था उस तरीके से ही मैंने अप्लाई किया था, बट मुझे मेल नहीं मिला है। तो ये बात का आपको ध्यान रखना है। ये चीज़ आप नहीं फिलअप करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यहाँ पे जो रेड डॉट है उस चीज़ को आपको हंड्रेड परसेंट फिलअप करना ही पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे आपका बॉडी वेट के सारी डिटेल्स यहाँ पे लिखी गई है। यहाँ पे आप जो आपका लोकेशन रहने वाला है सूरत एयरपोर्ट रहने वाला है। यहाँ पे एक कॉन्टैक्ट नंबर भी दिया गया है। ऐसा नहीं है कि भाई मेरे यूट्यूब चैनल पे फर्जी जॉब आते। मेरे यूट्यूब चैनल पे जितने भी मतलब कि वीडियो मैं अपलोड करता हूँ, ऑफिशियल नोटिफिकेशन को एक बार पढ़ने वाला हूँ, उसके बाद ही मैं ये ग्यारह बजे शायद वीडियो शूट कर रहा हूँ, ग्यारह बारह बज गए होंगे। तो आपके लिए ही ये सब करते हैं हम। आपका एक छोटा सा मतलब कि हमारा से एक निवेदन रहता है कि आपको वीडियो को शेयर करना रहता है और चैनल को सब्सक्राइब करना रहता है। तो फिर मिलते हैं नए वीडियो में नई job vacancy के साथ। Thank you for watching. इस तरीके से आपको आवेदन करना है और मिलते हैं। यहाँ पे आपको सारी इंस्ट्रक्शन मिल जाएंगी और आपको ये देखना है तो आप गूगल पे सर्च करेंगे आईटीआई जॉब बेटा, तो आपको उसके बारे में आपको पता चल जाएगा। जैसे कि मैं एक न्यू टैब ओपन करके एक बार आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने गूगल ओपन कर, कर दिया है। आपके अंदर फ़ोन में भी आप ऐसा गूगल रहेगा, उसके अंदर आपको लिखना है आईटीआई जॉब बेटा। तो ये one of the best website है जहाँ पे एक लाख से भी ज़्यादा ट्रैफिक मतलब कि कल का था और आज का हम आ, मैंने चेक नहीं किया, शायद बीस पच्चीस हज़ार ट्रैफिक होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो Amazon packing job, Koya bearing job, Rana N S के अहमदाबाद में जो स्टीयरिंग सिस्टम, एयरपोर्ट की जॉब, लुमेक्स कंपनी की जॉब, यहाँ पे सैलरी स्लिप, याजाकी में जॉब, हर कंपनी की job vacancy की अपडेट आपको ये वेबसाइट पे देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे क्वालिफिकेशन वाइज भी आपको जॉब देखने के लिए मिल जाएगी। Thank you for watching. मिलते हैं नए वीडियो में नई job vacancy के साथ।